चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं। आज के हम इस टॉपिक में क्या देखेंगे, ध्यान दीजिएगा। सभी को स्क्रीन प्रॉपर दिखाई पड़ रही है? सौर, अन्वेषा, आराध्या बेटा सभी को वॉइस जा रही है, क्लियर? तो आज के ध्यान दीजिएगा, आप लोग का जो चैप्टर है क्या नाम है, टॉपिक का नाम है बेटा Decimal, ठीक है। Decimal टॉपिक है, यानी एक्सरसाइज की हम बात करें बेटा तो एक्सरसाइज 3.2 तक हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर रखा है, क्लियर सभी को? ठीक है बेटा। तो 3.2 तक हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर रखा है। आज हम देखेंगे 3.3 एक्सरसाइज से रिलेटेड कुछ पॉइंट हैं। तो इसमें क्या-क्या कवर करेंगे आज देखेंगे, आज कैसे डिवाइड करेंगे, यानी डिवाइड किसको करेंगे बेटा, ध्यान दीजिए, डिवाइड करेंगे किसको, किसी भी गिवन Decimal नंबर हो। सपोज दैट कोई Decimal नंबर है, ध्यान दीजिए, कोई भी गिवन Decimal नंबर है बेटा, उसको आप कैसे डिवाइड करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे, तो डिवाइडेशन वाले मेथड को हम कंप्लीट करेंगे। चलिए आपको मल्टीप्लाई हमने बता ही रखा था, सपोज दैट एक बार ट्राई कर लेते हैं, five two three point five seven zero, इसको अगर हम बेटा 10 से मल्टीप्लाई करते थे तो हमारा Decimal कितना, कितना प्लेस हमारा राइट साइड में जाता था या लेफ्ट साइड में शिफ्ट होगा बेटा, Decimal, Decimal किस साइड में शिफ्ट होगा बेटा, तो ध्यान दीजिए Decimal हमारा क्या होगा बेटा, राइट साइड, राइट साइड में शिफ्ट होगा। क्लियर सभी को, क्लियर है? तो ध्यान दीजिए बेटा, तो हमारा जो डेसिमल्स होगा वो किस साइड में शिफ्ट होगा, राइट साइड में शिफ्ट होगा, ठीक है। क्लियर बेटा सभी को? कितने, कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, five two three five point seven zero. Clear हो गया सभी को? यहां तक हमने कवर कर रखा था। और इसके बाद हमने कुछ और भी चीजें देख रखी थी, क्या था, जैसे अगर हम मल्टीप्लाई यहीं पे करते, अगर किसी होल नंबर से मल्टीप्लाई करना हमने बता रखा था कल आपको। होल नंबर क्या होता था बेटा, अनिका बेटा बता सकते हैं होल नंबर? होल नंबर क्या था बेटा, हमने क्या बताया था बेटा? अनिका वॉइस जा रही है आपको प्रॉपर? होल नंबर कौन से नंबर होते हैं सॉरी बेटा आप बताइए। जीरो प्लस, हाँ बेटा क्या होता है, जीरो प्लस आल, देखिए मैं लिख रहा हूँ बेटा, जीरो प्लस, हाँ ऑल नेचुरल नंबर होते थे, हाँ नेचुरल नंबर बोल सकते हैं, या फिर आप इसको क्या कह सकते हैं, काउंटिंग नंबर, ठीक है। क्लियर बेटा? तो सभी काउंटिंग नंबर और जीरो उसके साथ इंक्लूड होता था, तो इसे हम क्या कहते थे, होल नंबर। हमने मल्टीप्लाई में ध्यान दीजिएगा, मल्टीप्लाई में अगर सपोज दैट 25.06 था, हमने क्या किया था, मल्टीप्लाई ऑफ होल नंबर्स के साथ भी देखा था। सपोज दैट 2 से मल्टीप्लाई करना हो तो कितना आएगा, आदित्य बेटा आ गए मीटिंग में कि नहीं अभी तक? कोई बता सकता है कितना आएगा बेटा? सौर्य हाँ कितना आ जाएगा? आप टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो बेटा क्या आ जाएगा? सिक्स टू जा, देखिए सिक्स टू जा कितना होता है? ट्वेल्व होता है, कैरी वन हो गया। तो यहाँ पे ज़ीरो टू इंटू ज़ीरो करेंगे मल्टीप्लाई, ज़ीरो हो जाएगा, वन कैरी ऐड हो जाएगा। पॉइंट लगेगा, दो प्लेस पे है तो टू प्लेस पे यहाँ पे पॉइंट लगेगा और ये कितना हो जाएगा बेटा? फिफ्टी हो जाएगा। क्लियर सभी को? यहाँ तक हमने इस मल्टी मल्टीप्लिकेशन आप किसी भी Decimal नंबर के साथ में या फिर हमने क्या किया था, होल नंबर के साथ में ऑलरेडी कंप्लीट कर रखा था। आज के हम इस टॉपिक में देखेंगे सौर बेटा उज्जीवन वाइस जा रही है आपको? सौर बेटा उज्जीवन आपको वाइस जा रही है। ओके तो चलिए आज हम देखेंगे इस वाले टॉपिक में कब क्या कवर करेंगे बेटा। डिवाइडेशन, ध्यान दीजिए, डिवाइड करेंगे किससे? किसी भी गिवन Decimal नंबर को अगर हम डिवाइड करते हैं, कोई भी गिवन Decimal नंबर है बेटा, ध्यान दीजिए, कोई भी गिवन Decimal नंबर है उसे हम डिवाइड करेंगे किसी अदर होल नंबर से भी हम करके देखेंगे, होल नंबर से भी डिवाइड करके देखेंगे और Decimal नंबर से भी देखेंगे। क्लियर? ठीक है, तो हम दोनों नंबर से देखेंगे डिवाइड करके किसी भी Decimal नंबर को। किसको डिवाइड करेंगे बेटा? Decimal नंबर को हम एक बार डिवाइड करके देखेंगे होल नंबर के साथ, और फिर हम कुछ अदर क्वेश्चंस ट्राई करेंगे Decimal को Decimal के साथ ही डिवाइड करेंगे। क्लियर? आज का इसी टॉपिक के बारे में ध्यान दीजिए, इसी टॉपिक को हम पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर कहीं हमें कोई डेसिमल्स दिया है twenty two, twenty five point zero six four, इसको हम डिवाइड कर रहे हैं बेटा, ध्यान दीजिए, डिवाइड करेंगे वन ट्वेंटी, ध्यान दीजिए, यानी अगर हम ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो क्या आप बता सकते हैं कितना आएगा? वन पॉइंट टू से, चलिए वन पॉइंट टू से डिवाइड करेंगे कितना आएगा बता सकता है कोई? कैसे सॉल्व करेंगे बेटा पहले इसको? इसको ध्यान दीजिए सॉल्व, हाँ तो पहले आप क्या कर सकते हैं, Decimal हटाइए पहले। वो देखिए न्यूमरेटर में, यानी इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं twenty five point zero six four divide by one point two. बेटा आप देख सकते हैं न्यूमरेटर में कितने प्लेस पे जीरो, कितने प्लेस पे डेसिमल्स है, थ्री प्लेस पे Decimal है ना, थ्री प्लेस डेसिमल्स है। क्लियर? और डिनोमिनेटर में देखिए, न्यूमरेटर में थ्री प्लेस है, डिनोमिनेटर में कितना प्लेस पे है, वन प्लेस पे है। तो हम पहले हम क्या करेंगे बेटा, डेसिमल हटाएँगे। कैसे हटाएँगे ध्यान से देखिएगा, डेसिमल्स को हम पहले हटाएँगे यहाँ से। कैसे, यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप देखिए, क्या डिजिट दी हुई थी बेटा हमें, twenty five point zero six four. ध्यान दीजिए क्या था, twenty five point zero six four को हम डिवाइड करेंगे बेटा वन पॉइंट टू से। सौर बेटा इनका बेटा क्लियर दिखाई पड़ रही है स्क्रीन आप सभी को?
ओके तो डिवाइड करने से पहले हम कितने कितने से इसमें कितने से मल्टीप्लाई करें बेटा कि ताकि ऊपर भी डेसिमल्स यानी सेम इक्वल आ जाए, ये एग्जैक्ट वैल्यू आ जाए और ये भी एग्जैक्ट वैल्यू। पहले इसको हम होल नंबर में कन्वर्ट करेंगे। देखिए हम कितने से, जो मैक्सिमम प्लेसेस Decimal होते हैं, ध्यान दीजिएगा बेटा, मैक्सिमम प्लेसेस जो Decimal होते हैं उन्हीं Decimal को हम क्या करेंगे, यहाँ पे उन हटाने के लिए मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे कितना मल्टीपल था मल्टीप्लाई करेंगे, थाउजेंड से कि हंड्रेड से या टेन से? तो ध्यान दीजिए दोनों में उतने ही नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी। तो क्या हो जाएगा, यहाँ भी थाउजेंड से तो नीचे भी थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे। क्लियर? अब सबका Decimal हट गया। ऊपर क्या बचा बेटा, ध्यान दीजिएगा, ऊपर क्या हो जाएगा, ऊपर two five zero six four. Clear? नीचे बचेगा आपका ट्वेल्व आप लिख सकते हैं, या फिर इसको ध्यान दीजिए एक प्लेस से एक जीरो से एक प्लेस Decimal हट जाएगा। केयरफुली सुनिएगा सब लोग, वन प्ले वन जीरो से क्या होगा बेटा, एक प्लेस Decimal हट जाएगा, बाकी दो जीरो इसके पीछे आ जाएंगे। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ध्यान दीजिए क्या लिख सकते हैं इसको, आप इसको बारह सौ लिख सकते हैं, ध्यान दीजिए बारह सौ लिख सकते हैं, या फिर आप इसको ट्वेल्व इंटू हंड्रेड लिख सकते हैं। क्लियर हो गया सभी को? किस, किसी को कोई डाउट? ठीक है, सभी सभी क्लियर हो गया बेटा? नहीं है डाउट? तो देखिए इस डिजिट को, अब हम इस डिजिट को आसानी से डिवाइड कर सकते हैं। ट्वेल्व से आप twenty five thousand sixty four को डिवाइड कर दीजिए, आसानी से आएगा। देखिए और भी कुछ स्टेप करते हैं, ये अभी हम इसको क्वेश्चन को यहीं पे नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में बेटा, इस क्वेश्चन को अभी हम सॉल्व करेंगे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। क्लियर? इससे पहले ध्यान दीजिए जो बेसिक है, एक एक पॉइंट आपका छूटा हुआ है। आप लोग बताइए बेटा, हम मल्टीप्लाई करते थे, ध्यान दीजिए जब हम मल्टीप्लाई करते थे बेटा, जब मल्टीप्लाई हम टेन से करते थे या फिर हंड्रेड से करते थे फिर या फिर थाउजेंड से करते थे, तो Decimal किस साइड में शिफ्ट होता था? राइट साइड में या, हाँ राइट साइड में। Decimal किधर जाता था बेटा? राइट साइड में शिफ्ट होता था। ध्यान दीजिए राइट साइड क्या होगा बेटा, शिफ्ट होगा। क्लियर हो गया था ये, ये Decimal मल्टीप्लाई वाले में था। बट अगर हम बेटा क्या करें, डिवाइड करेंगे, ध्यान दीजिए डिवाइड करेंगे तो डिवाइड अगर हम टेन से करते हैं या फिर थाउजेंड हंड्रेड से करें या फिर थाउजेंड से करें या टेन थाउजेंड से करें, किसी भी नंबर से अगर हम डिवाइड करते हैं तो क्या होगा बेटा बताइए, Decimal किधर शिफ्ट होगा बेटा बताइए। हाँ Decimal, Decimal शिफ्ट किधर होगा बेटा, शिफ्ट इन लेफ्ट साइड, ध्यान दीजिएगा लेफ्ट साइड में शिफ्ट होगा। तो बिल्कुल सिंपल है, लेफ्ट अगर डिवाइड करेंगे तो लेफ्ट साइड में, मल्टीप्लाई करेंगे तो राइट साइड में शिफ्ट होगा। जितने नंबर से डिवाइड करेंगे, अगर यहाँ टेन से करते हैं तो वन प्लेस लेफ्ट साइड में शिफ्ट होगा, हंड्रेड से करेंगे बेटा तो टू प्लेस लेफ्ट में जाएगा, थाउजेंड से करेंगे तो थ्री प्लेस जाएगा, जितना जीरो होगा उतना प्लेस शिफ्ट होगा। आगे कुछ क्वेश्चन देखते हैं तब आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। उसी क्वेश्चन को अभी हम सॉल्व करेंगे, don't worry. अब बताइए बेटा फिफ्टीन पॉइंट जीरो सेवन है, अब आप टेन से डिवाइड करते हैं तो क्या आएगा, कोई बता सकता है? अनिका बेटा हाँ one point five zero seven. Clear है सभी को? क्लियर है बेटा? तो ध्यान दीजिए आप इसको, हाँ तो हमारा Decimal क्या होगा, one point five zero seven आएगा। क्लियर है, यहाँ तक क्लियर हो गया है सभी को बेटा? ठीक है, एक सेकेंड बस, चलिए हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कौन कौन से टॉपिक इसमें है, उसके बाद सीधा एक्सरसाइज है। तो चलिए हम आते हैं अपने इस वाले पॉइंट पे, ध्यान दीजिए कहाँ पे चल रहे हैं हम, आ रहे हैं स्क्रीन पे नहीं बेटा, आपके व्हाइट बोर्ड पे, व्हाइट बोर्ड पे आ गए हैं बेटा, ठीक है, क्लियर सभी को? चलिए व्हाइट बोर्ड पे आ गए हैं। अब आपको केयरफुली देखना, देखिए चलिए यहाँ पे सॉल्व करते हैं। सपोज that हमारा कोई क्वेश्चन दूसरा कोई अदर क्वेश्चन है बेटा, thirty seven five point five point zero five eight, अगर आप इसको हंड्रेड से टेन से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा बेटा बताइए जरा, टेन से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा? देखिए हमने बताया कि अगर टेन से डिवाइड करेंगे बेटा, ध्यान दीजिए जितने जीरो होगा उतना प्लेस क्या होगा बेटा, Decimal किस साइड में शिफ्ट होगा, Decimal आपका, Decimal आपका किधर, राइट साइड या लेफ्ट साइड? Decimal बेटा लेफ्ट साइड में शिफ्ट होगा, लेफ्ट साइड में क्या होगा बेटा, शिफ्ट होगा, लेफ्ट साइड में शिफ्ट होगा। तो कितना प्लेस, जितना भी जीरो रहेगा, तो एक प्लेस बेटा ये उठ के कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। क्लियर? तो ध्यान क्या आ जाएगा आपका आंसर, आपको आंसर मिलेगा thirty seven point five zero five eight. Clear है सभी को? ठीक है बेटा, सभी क्लियर हो गया? ओके बेटा, चलिए अब ये तो आपका Decimal शिफ्ट हो गया, राइट साइड लेफ्ट साइड में शिफ्ट होगा जब भी हम किसी चीज को डिवाइड कर, किसी भी नंबर्स को डिवाइड करेंगे। चलिए अगला, अगला किसी एक दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड हम देखते हैं। अगर आपको कोई दिया है, ध्यान दीजिए थ्री, इस, इसी नंबर को ले लेते हैं, थ्री से three seventy five point zero five eight. अगर हम इसको टेन हंड्रेड से डिवाइड करते हैं बेटा तो क्या होगा, Decimal हमारा किस साइड में शिफ्ट होगा? हाँ तो बताइए, ध्यान दीजिए ये दो प्लेस, कितने प्लेस बेटा, जितना जीरो है उतना प्लेस आगे राइट साइड में लेफ्ट साइड में शिफ्ट होगा। वन प्लेस ये हुआ, टू प्लेस आके यहाँ पे Decimal आपका लग जाएगा। तो कितना आ जाएगा आपका आंसर बेटा, three point seven five, three point seven five zero five eight. Clear है सभी को बेटा? ठीक है, तो आपका Decimal यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा। इसी तरह अब हम थाउजेंड से अगर डिवाइड कर देते बेटा, इसी नंबर को हम थाउजेंड से डिवाइड कर देते तो हाँ तो ध्यान दीजिए आपको क्या होता है, थ्री प्लेस Decimal क्या हो जाता है, थ्री प्लेस डायरेक्टली आपका Decimal यहाँ पे आ जाता है। तो आप लिखेंगे zero point zero three seven five zero five eight. Clear हो गया सभी को बेटा? क्लियर है यहाँ तक कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है। अभी तक तो हम एक एग्जैक्ट नंबर यानी टेन से हंड्रेड से थाउजेंड से इन सब नंबर से हम डिवाइड कर रहे थे। अगर हम दूसरा किसी नंबर दूसरे किसी नंबर से डिवाइड करें तब कैसे होगा, ध्यान दीजिए। चलिए अब यहाँ पे हम देखते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं बेटा। फर्स्ट क्वेश्चन आपको डिवाइड करना है सिक्स ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करना है। ध्यान, ध्यान दीजिए होल नंबर है, होल नंबर हमने क्या किया, फाइव से डिवाइड किया। यहाँ पे Decimal लगा है यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे, क्लियर, यानी 62.5 डिवाइड बाई 5 है। क्या आप सॉल्व करके Decimal कितने प्लेस पे लगाएंगे, कैसे पता चलेगा बेटा Decimal कौन से प्लेस पे लगेगा? तो इसको Decimal लगाने का सबसे अच्छा तरीका है, आप पहले इस Decimal को हटा लीजिए। तो ध्यान दीजिए 62.5 है, आप हटाएंगे कैसे, या, या, यानी आप क्या करेंगे बेटा, 10 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। और ध्यान दीजिए जो नंबर दिया था उसमें भी नीचे यानी न्यूमरेटर में आपने हटाया Decimal 10 से डिवाइड, तो 10 से मल्टीप्लाई किया तो 10 से डिवाइड भी करेंगे। क्लियर, क्लियर हो गया बेटा सभी को? अब आपका Decimal तो हट गया, ध्यान दीजिए Decimal तो हट गया, आपको क्या नंबर मिला, 625 मिल गया। 625 डिवाइड बाई आपको 50 हो जाएगा, या आप फिर 5 इंटू टेन ऐसे लिखे रहे, लिख दीजिए केवल, बस आप इसको डिवाइड कर दीजिए। 625 को आप डिवाइड करेंगे बेटा, ध्यान दीजिए, चाहे आप 50 से डिवाइड कर दीजिए या फिर क्या कर दीजिए आप किससे, 5 से डिवाइड कर दीजिए, फिर दोबारा 10 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो सबसे आप 50 से डिवाइड कर देंगे तो कितने टाइम्स जाएगा बताएगा कोई? या फिर आप क्या एक काम कर सकते हैं, हाँ 50 से डिवाइड करने में आप लोगों को थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन हो सकता है, लेकिन सबसे बेस्ट तरीका था किससे डिवाइड कर सकते हैं, 5 से। तो बताइए कितना आएगा बेटा इसका आंसर, बताइए बेटा इसका आंसर कितना आएगा। फाइव, सिक्स ट्वेंटी फाइव को आपको डिवाइड करना है पहले 5 से। ध्यान दीजिए बेटा, पहले क्या डिवाइड करना है, 625 को आपको 5 से डिवाइड करना है। जब आप सिक्स ट्वेंटी, एक सेकंड बेटा, बेटा आ गए सभी, वॉइस जारी सभी को?
ओके, रिकनेक्ट हो रहा था बेटा। चलिए हम क्या कौन सा सॉल्व कर रहे थे, क्या लिखा था बेटा? 625 को, 625 को आपको डिवाइड करना है पहले 5 से, उसके बाद यानी 50 था, 625 आया था, 625 डिवाइड बाई 50 था, यानी आपको क्या था 625 डिवाइड बाई 50, आप 50 से डिवाइड कर सकते हैं या फिर आप क्या कर सकते हैं 5 से डिवाइड। तो कितने टाइम्स जाएगा, 1 टाइम्स जाएगा, ठीक है बेटा। तो आप 1 टाइम्स ले गए तो कितना हो जाए, हो, हो, यहाँ पे लिखेंगे 5 लिखेंगे। आप बताइए ये आ गया 125, ठीक है, क्लियर, क्लियर है बेटा सभी को? आप बताइए कितने टाइम्स जा सकता है ये? फिर एकदम मैक्सिमम वैल्यू मैक्सिमम टाइम्स ले जा सकते हैं। कितने टाइम्स जाएगा? आप 2 टाइम्स ले जा सकते हैं, ध्यान दीजिए 2 टाइम्स ले जाएँगे तो 5 2 जा 10 होता है, बिल्कुल यहाँ पे 2 और 5 बचेगा। फिर आप कितने टाइम्स ले जा सकते हैं, 5 टाइम्स ले जा सकते हैं, तो कितना आ गया 25। सब माइनस कर दिए तो क्या आ गया बेटा, ये 0 आ जाएगा, रिमाइंडर 0 आ जाएगा। और आपको वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसको कट कर देंगे तो कितना आ जाएगा बेटा 125। सॉरी बेटा, बार बार मीटिंग रिकनेक्ट हो जा रही है, पता नहीं कि नेट तो चल रहा था अभी तक तो अच्छा है। चलिए दिखाई पड़ रही है स्क्रीन बेटा, फिर से अगेन चलते हैं। तो कितना आया था बेटा आपको डिवाइड करने पे, 625 को हमने डिवाइड किया था 50 से, तो कितना आ गया था बेटा 50। क्या हमने पहले 10 से 5 से डिवाइड किया था, फिर 10 से 125 आया था। अब हम अब 10 से डिवाइड करना आप लोगों को पता है, अगर हम 10 से डिवाइड करेंगे तो Decimal कितने प्लेस पे लगेगा, कितने प्लेस पे लगेगा, लेफ्ट साइड में। मान लीजिए इसके पीछे था Decimal, पीछे का मतलब कुछ नहीं होता, अब 0 0 था, लेकिन हम हाँ तो ये आप इसको जब 10 से डिवाइड कर देंगे तो 12.5 आ जाएगा। क्लियर है सभी को? क्लियर है? किसी को कोई डाउट है? चलिए इसी तरह आप लोग डिवाइड कीजिए, ten twenty eight divide point zero six four को आप लोग 20 से डिवाइड कीजिए, 20 से डिवाइड कीजिए, बताइए बेटा कितना आएगा आंसर।
चलिए बेटा बताइए कितना आएगा, किसी का आ गया? यानी बस आपको कुछ नहीं था करना है, वन, ध्यान दीजिए क्या लिखा हुआ है, नंबर क्या है, one zero two eight point zero six four. इसको आपको टू से डिवाइड कर देना है बस, जो भी आएगा उसको, यानी टू से डिवाइड का मतलब ट्वेंटी, यानी इसको ट्वेंटी को आप लिख सकते हैं टू इंटू टेन, टू से डिवाइड कर दीजिए, बाद में टेन से एक प्लेस पे Decimal लगा दीजिएगा, बिल्कुल सिंपल हो जाएगा। क्लियर? क्लियर है बेटा सभी को? अनिका बेटा कितना आंसर आया आपका बताइए। अनिका बेटा आंसर कितना आया आपका बताइए। किसी का आंसर आ गया बेटा? सौर उज्जीवन, आराध्या वैसा बेटा किसी का आंसर आया? चलिए बेटा कैसे करेंगे आप इसको टू से डिवाइड करेंगे तो ध्यान दीजिए, टू से जब आप इसको कट करेंगे, केयरफुली देखिए, टू से आप डिवाइड कर रहे हैं इस नंबर को, तो आप डायरेक्टली भी डिवाइड कर सकते हैं, टू से कट कर दीजिए ऊपर नीचे वाले डिजिट को, तो कट, हाँ बेटा देख कितना आएगा, फिफ्टी वन आएगा बेटा। टू से ध्यान दीजिए, टू से टू, हाँ ठीक है, टू से डायरेक्टली आप डिवाइड कर देंगे, टू से इसको डायरेक्टली डिवाइड करेंगे तो टू फाइव जा टेन होता है, फिर वन टाइम्स जाएगा, टू वन जा टू एंड टू फोर जा एट बेटा, पॉइंट लगेगा, फिर जीरो थ्री टू, यही आया होगा आप लोगों का बेटा ना, नीचे टेन बचेगा। क्लियर? ठीक है, अब यहाँ पे नीचे टेन है तो आप क्या करेंगे, ये Decimal क्या होगा, लेफ्ट साइड में वन प्लेस और शिफ्ट हो जाएगा, तो कितना आंसर आ जाएगा, फिफ्टी वन पॉइंट फोर, ध्यान दीजिए fifty one point four zero three two. Clear है सभी को? सभी को क्लियर है बेटा? बेटा सभी को क्लियर है? सभी का आंसर इतना ही आया है, इतना ही सबका आंसर आएगा। क्लियर? ध्यान दीजिए इतना ही आंसर आएगा। किसी कोई डाउट है? किसी कोई डाउट है बेटा? आराध्या वैसा बेटा कोई डाउट है? ओके चल चलिए अब आप लोग अगला क्वेश्चन करेंगे, अपना अगला क्वेश्चन आप लोग लगाएँगे, आपको सॉल्व करना है बेटा, ध्यान दीजिए 54.268 divide by 1.2। चलिए इसको बताइए, सॉल्व करके बताइए क्या है, Decimal में डिवीजन कैसे करेंगे। पहले आप Decimal प्लेसेस को Decimal हटाइए, फिर उसके बाद एग्जैक्ट नंबर को डिवाइड कर दीजिए, जो भी नंबर आएगा फिर आप अगेन Decimal लगा देंगे। अन्वेषा बेटा लेफ्ट हो गए क्या आप? चलिए बेटा ठीक है, क्लियर सभी को सॉल्व कीजिए, बताइए कितना आएगा बेटा। उज्जवल बेटा सॉल्व कर सकते हैं आप?
उज्जवल बेटा सॉल्व कर सकते हैं आप। उज्जवल बेटा सॉल्व कर सकते हैं। ओके, बताइए कितना आएगा। ओके, सॉल्व कीजिए सभी लोग, बताइए कितना आंसर आएगा। पहले तो आप क्या करेंगे, सबसे फ़र्स्ट स्टेप क्या करेंगे, आपको क्या है Decimal हटाना है। तो आपको ध्यान दीजिए यहाँ पे तो थ्री प्लेस पे Decimal है बेटा, नीचे वन प्लेस पे Decimal लगा है। तो आप पहले क्या करेंगे, पहले इन थ्री प्लेस के Decimal को हटाकर क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे exact value five four two six eight. Clear. अब इसको हटाने के लिए हमने क्या किया था, कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बताइए जरा। इसको हटाने के लिए कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यहाँ पे ऊपर आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा वन थाउज़ेंड से। क्लियर, क्योंकि थ्री प्लेस है, थ्री प्लेस के Decimal को हटाने के लिए वन थाउज़ेंड से मल्टीप्लाई ऊपर वाले को करना पड़ेगा। तो बेटा आप वन थाउज़ेंड से नीचे भी मल्टीप्लाई करेंगे। अब ऊपर वाली जो डिजिट है ध्यान दीजिए, अब इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा बताइए जरा। इन दोनों को सॉल्व कर देंगे तो आपको मिल जाएगा fifty four two six eight. अब और नीचे जो भी है वैसे रहने दीजिए। नीचे क्या होगा, यहाँ पे 1.2 था बेटा, आप एक जीरो से क्या कीजिए, इस Decimal को हटा लीजिए, यानी क्या हो जाएगा, यहाँ पे बन जाएगा 1200। ध्यान दीजिए 1200 हो जाएगा। क्लियर सभी को, क्लियर है बेटा? हमने जो स्क्रीन पे लिखा है आप सबको समझ में आया कि नहीं? बस आपको ट्वेल्व हंड्रेड बन गया। इसको आप चाहे तो हंड्रेड यानी दो जो दो जीरो हैं इनको, हाँ बेटा कि, कितना है बेटा आंसर, कितना आ रहा है आपने डिवाइड किया तो? ठीक है, क्लियर है बेटा सभी को, क्लियर है? किसी का नहीं आया आंसर तो बताइए, आप जब डिवाइड करेंगे ध्यान दीजिए। अच्छा थ्री आएगा, ऐसे कंटिन्यू है बेटा, क्लियर? थ्री यानी कंटिन्यू, इसे क्या कहते हैं बेटा, थ्री रिपीटिंग है, यानी क्या करेंगे इसे बोलते हैं, ध्यान दीजिए जो भी टर्म्स होता है रिपीटिंग, यानी जो डिजिट बार बार, मान लीजिए आप क्या करते हैं वन डिवाइड बाई थ्री करते हैं बेटा, तो क्या आता है point three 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 three, ऐसे कंटिन्यू आता रहेगा, तो इसको हम क्या बोलते हैं जीरो पॉइंट थ्री बार। ध्यान दीजिए बार लगा देते हैं। क्लियर हो गया बेटा सभी को? यानी क्या कहते हैं इसको हम बोलते हैं थ्री बार। थ्री बार का मतलब है ये टाइम्स मेनी टाइम्स रिपीट होता जाएगा, आप जितनी बार डिवाइड करेंगे उतनी बार ये रिपीट होता जाएगा, तो इसे हम क्या कहते हैं बार बोलते हैं। क्लियर?
क्लियर है सभी को? तो ध्यान दीजिए, ये नंबर आपको डिवाइड करने पे इतना आया। डिवाइड करना कितना सिंपल था, इसी टाइप्स के काफी सारे एग्जाम्पल थे, आपको सॉल्व करना था। तो आप चलिए हम देखते हैं क्या क्या करना है आपको। ध्यान दीजिए बेटा, सभी को स्क्रीन दिखाई पड़ रही होगी, आई होप स्क्रीन दिखाई स्क्रीन दिखाई पड़ रही है बेटा आप सभी को? ओके बेटा, चलिए स्क्रीन दिखाई पड़ रही है बेटा सभी को? तो चलिए स्क्रीन दिखाई पड़ रही है आप सभी को, क्या करना है, एक्सरसाइज ध्यान दीजिए, यहाँ पे जो लिखा हुआ है एक्सरसाइज कौन सी है, एक्सरसाइज 3.33। क्लियर? एक्सरसाइज 3.33 आपको ध्यान दीजिए, आपकी ही क्लास का है ये, क्लास सेवंथ का है। एक्सरसाइज 3.33 आपको बेटा पहले के सभी part A B C D E F हो जाएँगे। डिवाइड करना है 10 से, किसी में, किसी में 100 से, किसी में 1000 से। उसी तरह दूसरे पार्ट को भी आपको करना है। दूसरे पार्ट में क्या करना है बेटा, होल नंबर से डिवाइड करना है, सॉरी Decimal नंबर से डिवाइड करना है। क्लियर? फॉलोइंग डेसिमल्स ध्यान दीजिए बेटा, आपको कोई Decimal दिया है, Decimal नंबर दिया है, आपको Decimal नंबर से भी डिवाइड भी करना है। क्लियर? जैसे मैंने बताया 25.05 था, इसको आपको कितने से डिवाइड करना था, 1.05 से। इस टाइप से कोई भी नंबर हो, Decimal को हमने Decimal से डिवाइड करना है। हो जाएगा बेटा आप सभी से क्लियर? आई होप सभी से हो जाएगा। तो ध्यान दीजिए, तो एक्सरसाइज आपको 3.33 पूरी कंप्लीट करनी है। क्लियर? क्लियर है बेटा? किसी कोई डाउट तो नहीं है? ठीक है, 3.33 एक्सरसाइज आप पूरे कंप्लीट करेंगे बेटा। अगर किसी को कोई डाउट है तो अभी बता सकता है। मान लीजिए इसमें एक क्वेश्चन दिया हुआ है। हाँ बेटा बोलिए बेटा, क्या हुआ बताइए आराध्या बेटा, क्या हुआ? हाँ क्या हुआ बेटा? हाँ डोंट वरी, अगर किसी का इंटरनेट ठीक है, होमवर्क अगर आपको ध्यान दीजिए, अगर जिसका इंटरनेट स्लो चल रहा है उसका क्या करें, ये वीडियो भी क्रिएट हो रही है तो आपको वीडियो भी मिल जाएगी और होमवर्क तो आपको पता ही चल गया, 3.33 एक्सरसाइज कंप्लीट करनी है। ठीक है, क्लियर हो गया बेटा सभी को? ओके, चलिए फटाफट आप लोग साइंस के जो टॉपिक आज हमें कवर करना है, साइंस का नेक्स्ट चैप्टर जो भी या छूटा हुआ था, जो अगला चैप्टर पढ़ना है तो उसका टॉपिक भेजिए फटाक से बेटा। चलिए साइंस थोड़ी देर देखते हैं। ठीक है बेटा, प्लीज भेजिए फटाफट, आप लोग थोड़ा साइंस देखते हैं। क्लियर है? और हाँ, मीटिंग एंड स्टार्ट हो जाएगी, री री स्टार्ट हो जाएगी बेटा, डोंट वरी।
तो मीटिंग वो रिमेनिंग टाइम कुछ नहीं, क्योंकि मीटिंग ऑलरेडी ओवर हो चुकी है, ठीक है बेटा? हाँ वो ऑलरेडी ओवर हो चुका है, अब नेक्स्ट टाइम स्टार्ट हुआ है इसका। क्लियर? चलिए तो हाँ ठीक है, कोई बात नहीं बेटा, आप लोग भेजिए अगले, चलिए साइंस वाले टॉपिक को कवर करते हैं।